दोस्तों, dunki vs salaar clash पर आया Sanjay Dutt का धमाकेदार रिएक्शन। आखिरकार ऐसा क्या कह दिया Sanjay Dutt ने, जिसे जानकर आप भी हो जाएंगे हैरान। तो चलिए फ्रेंड्स, आपको बताते हैं। dunki vs salaar clash की चर्चा हर तरफ हो रही है। इन दोनों फिल्मों को लेकर फिर से bollywood वर्सेस साउथ की कंट्रोवर्सी शुरू हो गई है। फैंस दो गुटों में बढ़ चुके हैं, वे अपने फेवरेट सुपरस्टार को सपोर्ट कर रहे हैं। इसी पर Sanjay Dutt ने अपनी प्रतिक्रिया देते हुए कहा कि ये दोनों फिल्में बड़े स्केल पर बनाई गई हैं और अगर ये दोनों फिल्में एक साथ रिलीज होती हैं तो इन दोनों फिल्मों में से किसी न किसी फिल्म की कमाई में गिरावट देखने को मिलेगी। वहीं Sanjay Dutt ने कहा कि मैं राजकुमार हिरानी के डायरेक्शन को बहुत ही भली भांति जानता हूं, क्योंकि मैंने उनके साथ मुन्ना भाई एमबीबीएस जैसी ब्लॉकबस्टर फिल्म की है और राजकुमार हिरानी ने अपने करियर में जितने फिल्में दी हैं सभी ब्लॉकबस्टर रही हैं। तो dunki के साथ salaar को रिलीज करना एक तरह से बेवकूफी ही है। फिल्म की कहानी इसी के बीच घूमने वाली है। वहीं कुछ लोग dunki फिल्म को मलयालम फिल्म सीआईए की रीमेक बता रहे हैं, लेकिन dunki फिल्म बिल्कुल ओरिजिनल फिल्म है। इस बात की पुष्टि खुद डायरेक्टर ने की है। वहीं dunki के फैंस भी prabhas की फिल्म salaar को Prashanth Neel की 2015 में आई मलयालम फिल्म उग्रम का रीमेक बता रहे हैं। दोनों गुटों के फैंस अपने अपने स्टार के लिए एक दूसरे की फिल्म को रीमेक बता रहे हैं। वहीं dunki vs salaar clash पर कौन जीतेगा ये तो 22 दिसंबर को पता चल जाएगा, लेकिन अभी तक की एनालिसिस की बात करें तो हम आपको टाइम मशीन में लेकर थोड़ा पीछे चलते हैं। साल 2018 में जब शाहरुख खान की फिल्म जीरो आई थी, तब Prashanth Neel ने अपनी फिल्म केजीएफ को Box Office पे रिलीज किया था और केजीएफ फिल्म Box Office पे ब्लॉकबस्टर रही और शाहरुख खान की जीरो फिल्म फ्लॉप हो गई। लेकिन अब शाहरुख खान जीरो वाले शाहरुख नहीं रहे, उन्होंने 2023 में दो बड़ी ब्लॉकबस्टर फिल्में दे दी हैं। पठान और जवान ने जो Box Office पे कमाई की है वो तो सभी को पता है, और जवान फिल्म पूरे इंडियन सिनेमा की पहली ऐसी फिल्म बन गई है जिसने हिंदी भाषा में 600 करोड़ रुपए की कमाई की है। अब इसका रिकॉर्ड तोड़ना सभी के लिए बहुत ही मुश्किल हो गया है और इस साल शाहरुख खान का जलवा पूरे वर्ल्ड में छाया हुआ है। वहीं अगर हम बात करें salaar फिल्म की तो salaar में लीड में भूमिका निभाने वाले prabhas, जिन्होंने अपनी लास्ट तीन फिल्में बैक टू बैक फ्लॉप दी हैं, चाहे वो साहो या राधेश्याम या अभी हाल ही में आई आदि पुरुष, सभी फिल्में Box Office पे डिजास्टर साबित हुई। लेकिन अब prabhas के फैंस को salaar फिल्म से बहुत ज्यादा उम्मीदें हैं कि prabhas फिर से कमबैक कर पाएंगे। वहीं ये फिल्म केजीएफ यूनिवर्स का पार्ट है, जिसके लिए जनता पहले से ही सुपर एक्साइटेड है। आदि पुरुष फिल्म के बाद से prabhas की इमेज काफी डाउन हुई है, लोगों ने उनका पूर्ण रूप से बहिष्कार कर दिया है। लेकिन क्या prabhas salaar फिल्म से दर्शकों को अपनी तरफ खींच पाएंगे, ये तो 22 दिसंबर को पता चल जाएगा। salaar फिल्म मास एक्शन से भरपूर फिल्म होने वाली है और जिसे देखने के लिए सभी दर्शक काफी एक्साइटेड है। और रिपोर्ट्स की माने तो salaar फिल्म में रॉकिंग स्टार यश और एनटीआर का कैमियो भी देखने को मिल सकता है। कैमियो देखने के बाद तो जनता पागल सी हो जाएगी, क्योंकि रॉकिंग स्टार यश केजीएफ 2 के बाद अब इस फिल्म में दिखेंगे। आप dunki और salaar इनमें से किस फिल्म के लिए एक्साइटेड हैं, कमेंट करके जरूर बताएं। और वीडियो आपको थोड़ी भी पसंद आई हो तो वीडियो को एक लाइक जरूर करें।